Hello friends, welcome back to DUBuddy. Delhi University से अगर आपको बीए ऑनर्स इकोनॉमिक्स करना है तो आपकी क्लास ट्वेल्थ में एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट्स क्या है, साथ ही साथ CUET के अंदर आपको कौन से डोमेन्स अपीयर करने हैं, ये सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं इस वीडियो में। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है इकोनॉमिक्स ऑनर्स के क्राइटेरिया से रिलेटेड, वो सारी डाउट्स इस वीडियो के एंड तक आपकी क्लियर हो जाएंगी। सिर्फ और सिर्फ आपको वीडियो को ध्यान से देखना है लास्ट तक। एंड मैं आपको बता दूं कि DUBuddy ऐप के अंदर हमने ऐसा फीचर लगा रखा है जहां पे अगर आप अपने क्लास ट्वेल्थ के मार्क्स एंटर करते हैं तो ऑटोमेटिकली आपको ये पता चल जाएगा कहां आप एलिजिबल हैं, कहां आप इनएलिजिबल हैं, एंड जहां आप एलिजिबल हैं वहां पे आपको CUET में कौन से कौन से डोमेन्स सेलेक्ट करने हैं, एंड जहां आप इनएलिजिबल हैं तो क्यों इनएलिजिबल है विद रीज़न आपको पता चल जाएगा। अगर आपको फीचर यूज़ करना है तो ये बिल्कुल फ्री फीचर है। DUBuddy ऐप की जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में आप जा करके यूज़ कर सकते हैं। अब हम आते हैं बीए इकोनॉमिक्स ऑनर्स के Eligibility Criteria पे। बाकी जो क्राइटेरिया है वो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में है प्लेलिस्ट की, या फिर ऊपर आई टैब में आ जाएगी, आप विजिट करके देख सकते हैं। देखिए दिल्ली यूनिवर्सिटी क्या बोलती है, अगर आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी के किसी भी कोर्स में एडमिशन लेना है तो it is mandatory for the candidates to appear in CUET UG 2023 in those subject in which he is appearing और हैज पास्ड क्लास ट्वेल्थ। इसका मतलब कि भैया अगर आप दिल्ली यूनिवर्सिटी से कोई भी कोर्स करना चाहते हो तो आपके वही सब्जेक्ट्स दिल्ली यूनिवर्सिटी कंसीडर करेगी जो आप CUET में भी दे रहे हो, एंड साथ ही साथ वो सेम आपके पास क्लास ट्वेल्थ में भी हैं, CUET में भी दे रहे हो, क्लास ट्वेल्थ में भी हैं। अगर आपने कोई एक ऐसा सब्जेक्ट दिया जो आपके पास क्लास ट्वेल्थ में नहीं है एंड CUET में है तो डीयू उसको मेरिट में कंसीडर नहीं करेगी। फॉर एग्जाम्पल आपके पास फिजिक्स जो है वो क्लास ट्वेल्थ में नहीं है, फिजिक्स क्लास ट्वेल्थ में नहीं है, लेकिन आप CUET में देते हो, तो डीयू बोलेगी भाई हमें कोई मतलब नहीं है, हम नहीं मानेंगे, हम नहीं मानेंगे कि तुमने ये दिया है, हम तुम्हारे इसके मार्क्स ही कंसिडर नहीं करेंगे। तो आपको ये ध्यान देना है कि जो क्लास ट्वेल्थ के सब्जेक्ट हैं वही सब्जेक्ट्स CUET में दिल्ली यूनिवर्सिटी के लिए रिक्वायर्ड है, तो आपको एटलीस्ट वो अपीयर करने हैं आपके कोर्स के लिए जो रिले कोर्स के लिए जो रिक्वायर्ड है वो। मान लो आपके पास क्लास ट्वेल्थ में छः हैं लेकिन कोर्स के लिए चार रिक्वायर्ड हैं, तो सिर्फ चार ही करने हैं, लेकिन वो चार आपके क्लास ट्वेल्थ में भी होने चाहिए, वो चार आपके CUET में भी होने चाहिए। तो ये आपको फर्स्ट चीज़ ध्यान रखनी है। उसके बाद क्या बोला है कि एक लैंग्वेज होनी चाहिए आपके पास, any one language from list A, एक लैंग्वेज होनी चाहिए। तो एक नंबर की सब्जेक्ट ये हो गया कि क्लास ट्वेल्थ की जो लैंग्वेज है सेम लैंग्वेज CUET में होनी चाहिए। उसके बाद मैथमेटिक्स और अप्लाइड मैथमेटिक्स, एक मैथमेटिक्स और अप्लाइड मैथमेटिक्स दोनों आपका, दोनों में से कोई भी एक जो है आपका क्लास ट्वेल्थ में भी होना चाहिए, CUET में भी हो गया। तो टोटल सब्जेक्ट्स कितने रिक्वायर्ड हो गए, वन प्लस वन टू, मैं टू लिख देता हूँ यहाँ पे।
Any two subject out of which one should be from list B one. List B one में क्या है? लिस्ट बी वन में है आपके मेन सब्जेक्ट। सारी लिस्ट दिखाऊंगा मैं अभी। लिस्ट बी वन में आपके मेन सब्जेक्ट हैं क्लास ट्वेल्थ के, जैसे आपका फिजिक्स हो गया, आपका जियोग्राफी हो गया, हिस्ट्री हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, ये सारे जो हैं आपके मेन सब्जेक्ट हैं। तो बी वन में से आपके पास कोई भी एक होना चाहिए या फिर दोनों भी हो सकते हैं। तो दो सब्जेक्ट आपके यहाँ से होने चाहिए, जिसमें से दोनों बी वन से हो सकते हैं या फिर एक बी वन से होना कंपलसरी है एंड एक आपका बी टू से हो सकता है। एक बी वन से होना जरूरी है, एक आपका बी टू से हो सकता है। तो टोटल कितने सब्जेक्ट हुए? One, two, three and four. Three and four में ये समझ गया ना, दो बी वन में से मतलब मेन में से, या फिर एक मेन एक एडिशनल सब्जेक्ट हो सकता है। अब मैं आपको लिस्ट दिखाता हूँ सारी, जब और आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी वहाँ से जब आप देखेंगे तब। तो चलिए ये आ गई हमारी लिस्ट सारी। पहले देखो लिस्ट ए में क्या है, लैंग्वेजेस हैं सारी, इंग्लिश, हिंदी, गुजराती, सारी लैंग्वेजेस दे रखी हैं, इंडियन भी हैं, कुछ कुछ फॉरेन लैंग्वेजेस भी हैं। तो यहाँ पे सारी लैंग्वेजेस हैं। इसके अंदर से कोई भी एक लैंग्वेज क्लास ट्वेल्थ और CUET दोनों में होनी चाहिए, ट्वेल्थ और CUET दोनों में आपके पास होनी चाहिए, बट सेम लैंग्वेज होनी चाहिए वो। उसके बाद क्या था, मैथमेटिक्स कंपलसरी था, मैथमेटिक्स के साथ या फिर आपने अप्लाइड मैथमेटिक्स दिया है, उन दोनों में से मतलब दोनों में से कोई भी एक आपके पास होना कंपलसरी है। उसके बाद क्या था, दो सब्जेक्ट हो गए यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद दो सब्जेक्ट और होने चाहिए जो दोनों आपके यहाँ से भी हो सकते हैं, थर्ड या फोर्थ सब्जेक्ट, या फिर थर्ड सब्जेक्ट यहाँ से हो, फोर्थ सब्जेक्ट यहाँ से भी हो सकता है बी टू में से। बी टू में क्या है अपने, देखो ध्यान से, बी टू में आपके एडिशनल सब्जेक्ट्स हैं, जैसे आपका मास मीडिया हो गया, परफॉर्मिंग आर्ट, फिजिकल एजुकेशन, जो अपने पास क्लास ट्वेल्थ में एडिशनल सब्जेक्ट होते हैं वो आपके बी टू में दिए हुए हैं। तो अब हमारे चार सब्जेक्ट्स कैसे कैसे कंप्लीट हुए, लेट्स रिवाइज इट कि uh, एक आपके पास language, one language, mathematics compulsory B one में से, ठीक है, मैथमेटिक्स कंपलसरी। उसके बाद आपको दो सब्जेक्ट और चाहिए, दो में से आपके या तो दोनों बी वन में से हो सकते हैं या फिर आपका एक बी वन में से हो सकता है एंड एक बी टू में से हो सकता है, ठीक है, एक आपका बी टू में से हो सकता है। बी टू में एडिशनल है, बी वन में मेन सब्जेक्ट है। तो फ्रेंड्स आई होप अब आपकी जो इकोनॉमिक्स ऑनर्स का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसको लेकर के जो कंसेप्ट है वो क्लियर हो गई है, कोई भी डाउट नहीं है। अगर फिर भी आपको कोई डाउट बचती है तो आप इस वीडियो के कमेंट्स में पूछ सकते हैं, I am there to help you. हर एक क्वेरी का मैं आंसर देने वाला हूँ। एंड एक छोटी सी रिक्वेस्ट की अगर आपकी डाउट क्लियर हुई है, वीडियो हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। साथ ही साथ DUBuddy चैनल को ऐसी ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.